So well we are back and यहाँ पे हम जो garden snake हमारी पोएम है इसकी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हम यहाँ पे करने वाले हैं डिटेल सॉल्व, ठीक है ना। आ, हमारा जो आ, यहाँ पे पोर्शन है एक्सरसाइज का वर्किंग विद द पोएम जो हमारा पोर्शन है इसके क्वेश्चंस हमें देखने हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, pick out the line that suggest that the child is afraid of snakes. आप जो है वो लाइन जो है यहाँ पे हाइट का हाईलाइट करके लिखो जिस लाइन में ये बताया गया है कि ये जो बच्चा है ये सांप से डरता है, ठीक है ना। तो ऐसी कौन सी लाइन है जिससे हमें ये चीज़ पता चलती है कि बच्चा सांप से डरता है? तो ये है पहला, the line that suggest the child that the child is afraid of snakes is, वो लाइन जो बताती है कि बच्चा जो है सांप से डरता है वो कौन सी लाइन है? I saw a snake and ran away, ठीक है ना। मैंने एक सांप को देखा एंड then मैं दौड़ गया, भाग गया वहाँ से। तो इसका मतलब कि बच्चा जो है सांप से डरता है। Which line shows a complete change of the child's attitude towards snakes, read it aloud. कौन सी लाइन जो है हमें दिखाती है कि जो बच्चे का एटीट्यूड था सांपों की तरफ वो टोटली चेंज हो जाता है। ऊंचे से पढ़ो इस लाइन को, ठीक है ना। तो बच्चे का कैसे एटीट्यूड चेंज होता है? पहले बच्चे का एटीट्यूड ये होता है सांपों की तरफ कि सांप डेंजरस हैं कुछ, ये आपको नुकसान दे सकते हैं, लेकिन इसकी जब मम्मा इसको बताती है कि जो वो एक garden snake है वो डेंजरस नहीं है, तो तब जो है इसका एटीट्यूड सांपों की तरफ जो है चेंज हो जाता है, ठीक है। तब जो है ये करीब से जाकर सांप को देखता है। The line that shows complete change of child's attitude towards snake is I'll stand aside and watch him pass. मैं जो है उसके पास खड़ा हो जाता हूँ और उसको गुजरते देखता हूँ, ठीक है। वो लाइन जो बताती है कि चाइल्ड का पूरा एटीट्यूड जो है सांपों की तरफ वो चेंज हो चुका है, वो कौन सी लाइन है? I will stand aloud, I I stand aside, मैं साइड में खड़ा होता हूँ होऊंगा और वो जो है सांप वहाँ से पास हो जाएगा। But mother says that kind is good, लेकिन मामा कहती है कि वो वाला जो सांप है उस काइंड के सांप जो हैं अच्छे होते हैं। What is mother referring to, माँ किस चीज़ को रेफर करती है, ठीक है ना। The mother is referring to garden snakes. Mother किस चीज़ को रेफर कर रही है? गार्डन स्नेक्स को, क्योंकि मम्मा इसको कह रही है कि गार्डन स्नेक्स जो होते हैं वो अच्छे होते हैं। देन हमारा है क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। Find the word that refers to the snakes movements in the grass, ठीक है ना। उस वर्ड को जो है आप मालूम करो जो रेफर करता है। आप बताओ वो वर्ड जो स्नेक की मूवमेंट जो है हमें ग्रास के अंदर दिखाता है। तो हमने कौन सा देखा था, ठीक है, विगल्स, ठीक है। Wiggles is the word that refers to snakes movements in the grass. Wiggle एक वर्ड है जो बताता है हमें स्नेक की मूवमेंट किसके अंदर, घास के अंदर।
There are four pairs of rhyming words in the poem, say them aloud. यहाँ पे इस पोएम के अंदर जो है चार जोड़े हैं राइमिंग वर्ड्स के, आप उनको जो है ऊंचे पढ़ो, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला हमारा क्वेश्चन है, तो कौन कौन से हमारे वर्ड्स राइमिंग वर्ड्स हैं यहाँ पे जिनकी आवाज़ मिलती है। The four pairs of rhyming words in the poem are away, say, good food, grass, pass, mistake, snake, ठीक है। तो ये वाले हमारे राइमिंग वर्ड्स के चार जोड़े हमने देखे हमारी पोएम के अंदर थे, ठीक। देन उसके बाद हमारा है question number four, a snake has no legs or feet. एक सांप की ना ही टांगें होती है और ना ही पैर होते हैं, but it moves very fast, लेकिन जब बहुत तेज़ जो है चलता है। कैन यू गेस हाउ, क्या तुम अंदाज़ा लगा सकते हो कैसे? Discuss it in the group. आप जो है इस चीज़ को ग्रुप के अंदर डिस्कस करो कि फिर सांप इतने फास्ट क्यों चलता है, ठीक है ना। अगर उसको ना पैर हैं ना टांगे हैं तो ये इतने फास्ट सांप क्यों चलता है। क्लास के अंदर ये चीज़ डिस्कस करनी है। ए स्नेक विगल्स, ठीक है ना, and that's how it moves very fast although it does not have legs or feet. Snake जो है बेसिकली वो विगल करता है, ठीक है ना, तभी वो जो है इतने फास्ट मूव करता है, हालांकि इसके जो हैं टांगे या पैर नहीं होते, ठीक है। देन उसके बाद है आपका question number five, can you recall the word used for cobra, cobra's long sharp teeth, ठीक है ना। क्या आप जो है वर्ड को रिकॉल पाओ कर पाओगे जो कोबरा के लंबे दांतों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Where did you come across this word first, ये वर्ड जो है पहली बार आपने कहाँ पे देखा था या कहाँ पे सुना था, ठीक है। Can you recall the words, ठीक है, तो इसका क्या है, the word used for camera cobra's long sharp teeth is fangs. Fangs जो होता है, फैंग वर्ड हम यूज़ करते हैं कोबरा के लंबे दांतों के लिए। I have heard this word while watching the Discovery Channel, मैंने जो है डिस्कवरी चैनल वॉच करते वक्त जो है ये वाला वर्ड जो है सुना था, ठीक है। आपने मुझसे सुना तो आप लिख सकते हैं कि आपने क्लास में सुना था। इसके साथ ही हमारा ये वाला जो चैप्टर है वो ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या जो है अगर हम म्यूज़िक सुनाएंगे किसको, आ, पेड़ों को, तो उसकी वजह से जो है पेड़ अच्छे से ग्रो होते हैं। तो कुछ बॉटनिस्ट के अकॉर्डिंग ये माना जाता है कि जो प्लांट्स होते हैं वो वाइब्रेशंस को सेंस करते हैं, ठीक है ना, through their stomata. Stomata basically छोटे से होल होते हैं एक ट्रीज के पत्तों के अंदर, ठीक है ना, जो उसके लीव्स होते हैं उनके अंदर छोटे छोटे होलों को हम स्टोमेटा कहते हैं। आ, ये कैसे होता है ये तो अभी चीज़ हमें पूरी जो है पता नहीं चली, लेकिन म्यूज़िक की वजह से कुछ क्रॉप्स की जो यील्ड है वो बढ़ी है, ठीक है ना। आ, और जो बहुत से प्लांट लवर्स जो होते हैं, Prince Charles Brereton believe that talking to plants makes them grow better. और अगर हम पेड़ों से बात करेंगे तो वो जो है ज़्यादा ग्रो करते हैं। तो ये था हमारा जो पीछे क्वेश्चन था। इसके साथ ही हमारी ये वाली जो एक्सरसाइज, हमारा ये वाला जो यूनिट है जहाँ पे सातवां आपका ख़त्म हो जाता है। प्लेलिस्ट के अंदर सभी वीडियोस आपको मिलती हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। नेक्स्ट यूनिट हम जो है प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिलेगा। तो चलते हैं अब नेक्स्ट यूनिट पे।